अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम हाज़िर हुए हैं दोबारा आपके पास। टेबल जो था वो हमारा हमने लेक्चर उसमें रिकॉर्ड किए थे, तीन लेक्चर। तो अब उस सीरीज़ को हम कंटिन्यू करते हैं। टेबल क्योंकि एक बड़ा टॉपिक था तो इसलिए हमने सोचा है कि जी टेबल को क्लास वाइज हम कन्वर्ट कर दें, तो आपकी forty thirty five to forty minute की क्लास रखें ताकि आप उसको ईज़िली अंडरस्टैंड कर सकें चीज़ों को। तो आप उसको क्लास वाइज ही लेके चलिएगा, जैसे मैं आपको लेक्चर वाइज लेके चल रहा हूँ, lecture one, lecture two, lecture three, उसी तरह से आप उसको लेके चलिएगा। अच्छा, तो आज हमारा टेबल की कंटिन्यूएशन की सीरीज़ में हमारा आज लेक्चर है और आज इस टॉपिक को इंशाअल्लाह ताला टेबल को हम फुल्ली कंप्लीट कर देंगे अभी, और आप लोग जो है वो फिर इसको यूज़ कीजिएगा। फिर मैं आपको इसमें कुछ नई चीज़ें भी फिर आपको बताऊंगा, आगे लेक्चर्स के अंदर ऐड करूंगा, ताकि ये जो एक बेसिक टॉपिक इन डिटेल में कंप्लीट हो जाए, यानी इसकी पूरी डिटेल जो है वो आपको, ये टेबल का टॉपिक यूज़ होने वाला टॉपिक है और फील्ड में ये यूज़ होता है बहुत ज़्यादा, तो इसकी फुली इसको कंट्रोल जो है वो आपको इसका सीखना पड़ेगा ताकि आप किसी भी इन्वायरमेंट में हो तो आप टेबल को मैनेज कर लें। तो हम अब अपने लेक्चर को शुरू करते हैं। हमने जहाँ पर आ, टेबल छोड़ा था वहीं से हम कंटिन्यू करते हैं। तो मैं ज़रा अपने आप को साइड में ले लेता हूँ, ठीक है, ताकि आपका जो है वो टॉपिक जो है वो आपका कंटिन्यू है। अब हमने इस इसमें जो चीज़ें कवर की थी टेबल में वो आप देखिएगा कि हमने क्या कुछ इसमें कवर किया। ये आपका टेबल का टॉपिक आ गया। हमने यहाँ इसको छोड़ा था कंटिन्यूएशन के अंदर, ठीक है। तो आज हमारा इसी कंटिन्यूएशन के अंदर इसका जो है फोर्थ वन जो है इसका टॉपिक है, तो इसको मैं अभी कंप्लीट करता हूँ। यहाँ तक हमने कैलकुलेशन की थी लास्ट टाइम और मैंने आपको बताया था कि आप F9 से जो है वो आप कैलकुलेशन करेंगे। इसमें एक दफ़ा और रिमाइंड कर दूँ आपको कि आपको वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल कैलकुलेशंस करनी हो तो आप इसको कंट्रोल के साथ ब्लॉक बनाएं और कंट्रोल को छोड़िएगा नहीं, कंट्रोल बटन के साथ दोबारा आप फिर ये ब्लॉक बना दें। तो ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के ऊपर F9 की की हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों आपका टोटल करेगी। तो अब यहाँ से हम आगे चलते हैं। अब आपके पास फ़र्ज़ करें कि ये टॉप, ये हमने इसमें मार्क्स फ़िलहाल हम डाल देते हैं ताकि आपकी जो कंटिन्यूएशन जो है वो आपकी रहे, सही। अच्छा, अभी फ़िलहाल इस टोटल को जो है वो आप छोड़ दें। अब आगे हम चलते हैं। इसमें सपोज़ कर लेंगे, अच्छा इसमें एक चीज़ और है कि अगर आप परसेंटेज निकालना चाहेंगे तो एम एस वर्ड जो है वो आपका फेल हो जाएगा आपकी जो कैलकुलेशन करने में। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि आप जब भी एम एस वर्ड के अंदर मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन यानी कॉम्प्लेक्स किस्म की जो आप इक्वेशंस बना के यूज़ करते हैं तो वो वहाँ पर फेल हो जाता है। एम एस वर्ड आपको कहता है कि जी मैं सिर्फ जो फार्मूले मेरे पास हैं उन्हीं पे मैं सिर्फ काम कर सकता हूँ, यानी वो फंक्शंस आपके पास कौन-कौन से हैं, वो फंक्शंस आपके पास ये हैं सारे। तो इसमें बाय डिफ़ॉल्ट जो फंक्शन आपको मैंने बताया था जो लोड होता है वो क्या होता है, आ, सम का फंक्शन होता है, सम अबव, सम बिलो। इसके अंदर बिलो भी लिख सकते हैं, लेफ़्ट भी लिख सकते हैं और राइट भी लिख सकते हैं आप, ठीक है। तो ये आप अपने हिसाब से आ, आप कर लीजिएगा। अच्छा, इसके बाद ये सारे फंक्शंस के अलावा इसमें सब्ट्रैक्ट का कहीं फंक्शन नहीं है, मल्टीप्लिकेशन का कहीं फंक्शन नहीं है, परसेंटेज का कहीं कोई फार्मूला नहीं है इसमें। तो इसलिए आपको इसके लिए आपको एक्सेल में जाना होगा, इसको कॉपी करके एक्सेल में लेके जाएंगे, फिर एक्सेल से कैलकुलेशन करके उसकी परसेंटेज यहाँ ला के रखेंगे, ठीक है। तो बताने का मतलब ये कि अगर आप एम एस वर्ड में काम कर रहे हैं तो आप लिमिटेड रह के ही कैलकुलेशंस को अप्लाई कर सकते हैं। नहीं जैसे कि एम एस वर्ड का फार्मूला आपसे कहता है कि जी मैं क्या परफॉर्म करता हूँ, सिंपल कैलकुलेशन। देखिए इसमें लिखा हुआ add a formula to calculate to perform a simple calculation. तो सिंपल कैलकुलेशन में यही सब कुछ आता है। <coughs> अच्छा, अब आप अगर आगे चलें तो अब मैं आपको इसमें बताता हूँ, इसकी हम फॉर्मेटिंग पे जाएंगे, फिर इसके बाद हम इसकी सॉर्टिंग वगैरह करेंगे आगे। तो अभी मैं इसको यहाँ से इसको भी मैं डिलीट कर देता हूँ। अच्छा, अब देखिए <clears throat> आप जो है वो हम ये चाहते हैं कि जी अब हमारा जो रिज़ल्ट आए, जो रिज़ल्ट मैं आपको देना चाहता हूँ वो रिज़ल्ट क्या है, हमें इस फॉर्मेट के अंदर अपना टेबल बनाना है, इस फॉर्मेट पे टेबल बनाना है जो आप देख रहे हैं सामने। हमें ये फॉर्मेट चाहिए टेबल का कि ऊपर सब्जेक्ट मार्क्स हों, फिर ये इस तरीके से थ्योरी प्रैक्टिकल और ये और इस तरीके से हमारा आए और ऊपर हेडिंग्स भी आ जाएं, फिर इसके साथ आप मेन हेडिंग भी दे दें, टेक्स्ट डायरेक्शन भी चेंज कर दें। ये हमें, ये हमारा आउटपुट है। तो अभी तक मैंने आपको जो चीज़ बताई वो सिर्फ फार्मूला कैलकुलेट करना बताया कि किस तरीके से आप इस पर, अ, अ, फंक्शंस लगा के और कैलकुलेट करेंगे। इसमें Sort रहता है हमारा, स्प्लिट रहता है हमारा, मर्ज रहता है हमारा, तो ये और टेक्स्ट डायरेक्शन रहता है हमारा। तो ये हमारा टॉपिक है जिसको हमने अभी कवर करना है इसी लास्ट हमारे लेक्चर में। अच्छा, अब देखिए <clears throat> मैं दोबारा अपने इस पर आ जाता हूँ। अब जैसे कि हमने बताया था कि जी ये आपको आ, इस पर आप काम करेंगे तो आप काम कैसे करेंगे, इससे पहले हम इसको आपको सॉर्टिंग समझ लेते हैं, फिर सॉर्टिंग समझते हैं क्योंकि सॉर्टिंग का टॉपिक दो दफ़ा रिपीट होगा आपके पास। अभी तो सॉर्टिंग मैं आपको बता देता हूँ डिटेल में, इसके बाद फिर सॉर्टिंग सिर्फ एक इसकी ट्रिक एक समझानी होगी जो कि जब मैं फॉर्मेट फाइनल बना चुकूँगा उस वक्त मैं आपको बताऊँगा। तो अभी हम क्या क्या यूज़ करते हैं, अभी हम यूज़ कर रहे हैं, हमारा जो टॉपिक है वो है Sort. ठीक है, Sort हमारा जो है वो टॉपिक है कि जी how to sort, sorting ऐसे कैसे करेंगे। ठीक, अब सॉर्टिंग के लिए ये आपके पास वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ये कॉलम्स बने हुए हैं, इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है जी, इट्स ओके। अब आप क्या करते हैं कि जी आप इसमें देखें A B C D E F G H I J K L M N, फिर ए आ गया, फिर जेड आ गया, फिर एम आ गया, फिर ये इस वक्त आपका जो रिकॉर्ड है वो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में नहीं है, नेम वाइज अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में नहीं है। यहाँ देखें मैंने अली लिखा है, यहाँ जाहिद लिखा है। उसूली तौर पर अगर मैं Sort करूँगा तो अली ऊपर चला जाएगा और जाहिद बिल्कुल नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो मैंने इसलिए ये नाम आपको लिख के बताएं ताकि ये अपनी पोजीशन जब चेंज करेंगे तो आपके, आप इसको क्योंकि नोट कर चुके हैं तो इसलिए आपको पता लगेगा कि ये ए टॉप पे चला जाएगा और जेड नीचे आ जाएगा। अच्छा, अब मैं इसको Sort करने के लिए क्या करता हूँ, Sort करने के लिए हमें जाना कहाँ होगा। Sort करने के लिए सबसे पहले हमें we have to make a block, पहले हमें एक ब्लॉक बनाना होगा। ये जो ब्लॉक आपने बना दिया, अब आप जाएंगे लेआउट में। लेआउट में यहाँ आपका Sort दिया हुआ है। अब इस Sort की डेफिनेशन क्या है देखिए ज़रा, यानी ये जो डेटा का रिबन है इसी के अंदर ही आपका <clears throat> ये Sort दिया हुआ है। यहाँ कहता है alphabetize, alphabetize the selected text और Sort न्यूमेरिकल डेटा, ठीक है। ये अल्फ़ाबेटिक और न्यूमेरिक दोनों को Sort करता है। अब आपने क्या किया, इसको जाके जब पहले आपने ब्लॉक बना लिया एंड then click, तो देखिए ये आपका Sort का मेन्यू अपीयर हो गया। अब ये आपसे कहता है कि Sort बाय, Sort बाय के अंदर ये, और यहाँ दे रहा है नंबर और दे रहा है असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर। ये तीन चीज़ें इसमें, तीन विंडोज़ हैं, वन टू एंड थ्री। तो आप इन तीनों को ज़रा अपने माइंड में रखिएगा। अच्छा, अगर आप इसको खोलते हैं तो देखें, ये देखें सारी फील्ड्स वो जो आपकी टॉप के ऊपर आ रही हैं, जैसे रोल नंबर, नेम, ये सारी आ जाएंगी। लेकिन समटाइम ये फील्ड्स नहीं आती हैं। क्यों नहीं आती हैं? और जब नहीं आती तो क्या आता है, column one, column two, column three, column four, column five, column six. तो ये ज़रूरी नहीं है कि हर एक के पास कॉलम वाइज आएँ या हर एक के पास जो है वो, आ, जो टॉप की लाइन है यानी roll number, name, heading wise आएँ, ठीक है। तो हमें अगर हम इस पर भी Sort करेंगे तो Sort होगा। जैसे अगर मैं कॉलम वन को Sort करूँगा तो रोल नंबर Sort होगा, कॉलम टू को Sort करूँगा तो नेम Sort होगा, कॉलम थ्री को Sort करूँगा तो आपके एम एस ऑफिस के मार्क्स Sort होंगे, कॉलम फोर को Sort करूँगा तो आपका इंटरनेट Sort होगा, कॉलम फाइव को तो आपका, अ, अ, इंग्लिश होगा, then column six total and column seven percent. लेकिन हमें जब हमारे पास ज़्यादा फील्ड होती है तो हमें नहीं पता चलता कि कॉलम फोर क्या है, कॉलम फाइव क्या है, कॉलम सिक्स क्या है, क्योंकि इस तरह से तो आप याद भी नहीं रह सकते ना। अगर if you have thirty columns तो आपके लिए तो बड़ा याद रखना मुश्किल होगा कि जी when you move your cursor on column four तो कॉलम फोर क्या है, तो आपको, आप उसको अपने माइंड में याद नहीं रख सकते। तो हम क्या करते हैं, ये जो दो नीचे लिखे हुए लिस्ट, माई लिस्ट हैज़, तो यहाँ पर अगर नो हेडर पे चेक लगा हुआ है तो आप इसको क्या करेंगे, इस ऑप्शन पे सिलेक्ट हुआ हुआ तो आप इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही इस ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे कि ये हेडिंग्स आपके सामने सारी आ जाएंगी। तो ये ज़रा अपने माइंड में रखिएगा व्यूअर्स, ये ज़रा माइंड में रखिएगा, क्योंकि बाज़ औक़ात जब इस किस्म की चीज़ हो उसका सोल्यूशन आपको इस जगह से, इस पॉइंट से मिलता है, ठीक है। माई लिस्ट हैज़ से आपको मिलेगा। तो आप इसको, इसको क्लिक कर देंगे तो फिर ये सिलेक्ट हो जाएगा, इसको क्लिक करेंगे तो column wise, column two, column one, column two, column three होगा। तो अभी हम इसको सिलेक्ट करते हैं क्योंकि हमारे पास आसानी से हम इसको Sort कर सकते हैं। अब आप किसको Sort करना चाहते हैं, लेट से भाई रोल नंबर तो हमारे Sort हुए हुए हैं, यानी रोल नंबर में देखें रोल नंबर टेन, इलेवन से लेकर सिक्सटीन तक जा रहा है। अब मैं चाहता हूँ कि जी ये रिकॉर्ड हमारे जो है वो पूरे रिकॉर्ड, ये जो कंप्लीट रिकॉर्ड है ये कैसे Sort हो जाए, ये हमारा Sort हो जाए, कैसे Sort हो जाए, ये हमारा Sort हो जाए नेम वाइज। तो हम नेम को सिलेक्ट कर लेंगे। तो अब ये देखें सेंटेंस लिखा हुआ है Sort बाय नेम, और नेम क्या टेक्स्ट है, जाने दें इसको टेक्स्ट, ठीक है। और किस ऑर्डर में Sort करना है, असेंडिंग या डिसेंडिंग। असेंडिंग का मतलब, असेंडिंग का मतलब ए टू जेड, डिसेंडिंग का मतलब जेड टू ए। तो अगर आप इसको असेंडिंग ऑर्डर में Sort करना चाहते हैं तो असेंडिंग करें, डिसेंडिंग में Sort करना चाहते हैं तो डिसेंडिंग को क्लिक कर देंगे तो फिर जेड टू ए होगा। इसी तरह से अगर नंबर्स होंगे तो फिर होगा वन टू टेन, और अगर डिसेंडिंग होगा तो होगा टेन टू वन, ठीक है। ये असेंडिंग और डिसेंडिंग की डेफिनेशन, तो आप असेंडिंग पे रखें इसको बाय डिफ़ॉल्ट। और अभी मैं सिर्फ एक ही फील्ड Sort कर रहा हूँ, दूसरी पे नहीं जाता। अब दूसरी आगे चल के समझेंगे। तो जब देखें आपने इसको ब्लॉक बनाया हुआ, अगर जब जैसे ही आप इसको Sort ओके करेंगे तो देखिए क्या आपके पास रिजल्ट आएगा। ये देखें Sort हो गया, ये अली ऊपर चला गया और जाहिद नीचे आ गया। अब ऐसा नहीं कि सिर्फ नाम ऊपर गया है, सिर्फ नेम Sort हुए, नहीं, इस नेम के साथ पूरी एंटिटी Sort हो गई है। ये जो आपकी एंटिटी थी, यानी ये जो अली था उसका रोल नंबर ट्वेल्व था, तो रोल नंबर अपनी जगह पर आ गया और अली के मार्क्स भी आ गए अपनी जगह पर। तो ये पूरा रिकॉर्ड जो है ये आपका सॉर्टिंग में Sort होगा। अगर आप फ़र्ज़ करें कि अगर हम ये कहते हैं कि सिर्फ नेम ही Sort हो तो फिर इनके मार्क्स आप एक दूसरे के साथ, यानी वेरी नहीं, एक दूसरे के साथ मैच नहीं करेंगे। तो इसलिए Sort का मतलब ही होता है complete entity will be sort, ठीक है। तो आप इस तरह से आपने Sort किया, ये देखें ए टू जेड Sort हो गया। अब सीरीज देखें ten, twelve, sixteen, ten, fourteen, eleven, fifteen, thirteen, ये हो गई सर। अच्छा, अब हम दोबारा Sort करते हैं, ब्लॉक बना रहेगा, अगर ब्लॉक हट जाए तो दोबारा बना दीजिएगा। अब आपने फिर दोबारा ब्लॉक बनाया। अब हम कहते हैं ऐसा करें कि भैया आप Sort कर दें, आप Sort कर दें रोल नंबर को और डिसेंडिंग ऑर्डर में Sort कर दें, यानी आपका ऑर्डर जो चेंज जाएगा सिक्सटीन टू ट्वेल्व जाएगा। अब ओके करें ज़रा इसको, ये देखें sixteen, fifteen, fourteen, thirteen, twelve, eleven and ten, ठीक है, बात समझ में आ गई। अब इसी हिसाब से जो रिकॉर्ड सिक्सटीन वाला था वो ऊपर आ गया, ठीक है। तो ये चीज़ आपने समझनी है। अच्छा, अब मैं इसको दोबारा Sort कर देता हूँ, यानी इसी इसको मैं रोल नंबर वाइज ही Sort कर देता हूँ दोबारा, ठीक, ओके। तो ये दोबारा हमारा टेन, इलेवन, ट्वेल्व से Sort हो गया। तो हम नेम वाइज भी इसको Sort कर सकते हैं। अच्छा, अब ये तो हो गई बेसिक सॉर्टिंग। अब आइए कि इस, इस सॉर्टिंग के अंदर ये लेवल्स क्या होते हैं। अगर मैं सॉर्टिंग में बात करूं तो ये सॉर्टिंग में ये level and then by and then by क्या है, तो देखें एमएस वर्ड आपको थ्री लेवल्स की सॉर्टिंग प्रोवाइड करता है, सिर्फ एक्सेल में ज़्यादा है, ठीक है, एक्सेल में ज़्यादा। जब मैं एक्सेल यूज, यूज़ शुरू करेंगे तो आप एक्सेल में एक तीन कॉलम्स को नहीं बल्कि आप, अ, अ, जा सकते हैं, अ, अ, मोर देन फिफ्टीज़, यानी, अ, एग्जैक्ट मैं आपको जब एक्सेल हम स्टार्ट करेंगे तो आपको बताऊंगा ये 58 कॉलम्स हैं या 56 कॉलम, ये हम आपको करके सामने बताएंगे। लेकिन ये यहाँ पर एम एस वर्ड सिर्फ और सिर्फ तीन, अ, जो है वो फील्ड को Sort करता है, एक्सेल जो है वो 50 प्लस में जाता है, ठीक। अच्छा, अब मैं कहता हूँ कि जी ऐसा करें, ये तीन को, ये तीन फील्ड हम Sort करते हैं। लेट से कि मैं कहता हूँ कि जी एम एस ऑफिस को मैं Sort करें और Sort करें अली के रिकॉर्ड को। फर्ज करें अली के रिकॉर्ड, अली का नंबर है 90, ओके, और यासिर का नंबर भी 90 है। अब दोनों 90 हैं, ये भी 90 है और ये भी 90 है, तो अब हमारे पास एक सीट है जो हम देंगे दोनों में से किसी एक को। तो जब इस किस्म की सिचुएशन हो जाती है तो फिर टाई पड़ गई ना यहाँ। अब इन दोनों में से एक को आपने सेलेक्ट करना है। अब इन दोनों के मार्क्स 90 90 हैं, तो फिर आप क्या करेंगे, इंटरनेट पे जाएंगे। अगर इंटरनेट पे आप जाएंगे तो इंटरनेट पे फ़र्ज़ करें कि इसके नंबर भी 91 है और इसके नंबर भी 91 है। अब यहाँ पर भी फ़र्ज़ करें टाई पड़ गई, तो अगर दो फील्ड में टाई पड़ जाए तो क्या करेंगे आप, तो हम दो फील्ड में जब टाई पड़ जाएगी तो फिर इसको भी हम क्या करेंगे, इसमें भी टाई पड़ गई। अब हम तीसरी फील्ड पे जाएंगे। तीसरी फील्ड में हम यहाँ चेक करते हैं, इसका नंबर है 90, इसका नंबर बल्कि ऐसा करते हैं, इसका नंबर है 92 और इसके नंबर हैं 93। अब बताइए इन दोनों में से अगर हम गौर करें तो शुरू के जो इंटरनेट और एम एस वर्ड के जो मार्क्स थे वो तो दोनों के बराबर हैं, लेकिन इंग्लिश के अंदर एक के 92 और एक के 93, यानी एक नंबर ज़्यादा है यासिर का अली से। अब Sort जो, अ, सॉर्टिंग का फंक्शन है वो उसको कैसे अटेन करेगा आप देखिएगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसको दोबारा ब्लॉक बनाते हैं। अब, अब तीनों में से जो जिसके हाईएस्ट नंबर होंगे उसको ऊपर ले आएंगे। भाई ऐसे ही होता है ना, आप लोग क्रिकेट खेलते हैं, आप लोग जो है क्रिकेट के मैच में क्या होता है, जब मैच ड्रॉ होने लगता है, हो जाता है, तो फिर क्या किया जाता है कि जी दो दो ओवर दिए जाते हैं सबको, ठीक है, या फिर एक एक ओवर दिया जाता है। तो एक एक ओवर में भी अगर टाई पड़ जाती है, एक एक ओवर में भी अगर फ़र्ज़ करें बराबर रिजल्ट होता है, फिर क्या करते हैं, फिर एक और ओवर दे देते हैं। तो इस तरीके से मतलब मैच जो है ड्रॉ नहीं हो पाता, बल्कि मैच जब ड्रॉ हो जाता है तो उसमें हमने किसी एक को विन, विनर करने के लिए हम कहीं उनको चांस देते हैं। तो यहाँ पर हम चांस नहीं दे रहे, यहाँ पर ये दोनों बराबर हैं, ये दोनों भी बराबर हैं, इंटरनेट में मार्क्स, एम एस ऑफिस में नम-, नंबर बराबर हैं और आपके इंटरनेट में नंबर बराबर हैं, लेकिन इंग्लिश में एक के 92 है, एक के 93। तो मेरे, अ, व्यूवर्स हमारे हिसाब से किसको ऊपर जाना चाहिए, यासिर को। अब देखें एम एस वर्ड इसको कैसे ऊपर लेके जाएगा। हम जाएंगे इधर और इधर जाके हम गए Sort में, और Sort में जाते हुए सबसे पहले हम फील्ड सेलेक्ट करेंगे एम एस ऑफिस की, descending order, highest will be at top, and then then internet, highest will be at top. इसको असेंडिंग नहीं कीजिएगा, इसको डिसेंडिंग कीजिएगा, क्योंकि हमें हाईएस्ट नंबर ऊपर लेके जाना है। तो पहली फील्ड फिल हो गई, दूसरी फील्ड आपने एंड देन बाय, यानी, अ, अ, sort by single field M S office and then by, अगर इसमें बराबरी आ जाए तो फिर क्या करें, and then by internet and then by, and then by English. इसको भी हम हाईएस्ट पे लेके जाएंगे तीनों को। ये, वे, ये व्यूवर्स ये चीज़ याद रखिएगा कि जब हम सॉर्टिंग करते हैं, अगर मल्टीपल फील्ड्स पे हम सॉर्टिंग कर रहे हैं तो उसको डिसेंडिंग में रखेंगे, ठीक है। तो highest will be at top, और जहाँ lowest will be at top ले जाना होगा वहाँ पर असेंडिंग में रखेंगे। तो अभी प्रैक्टिकली हम इस तरह से इसको यूज़ करते हैं। देखें इस वक्त आपका जो सिनेरियो बन गया वो ये बन गया, इस, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा, इसके बाद आपने क्या करना है, सिंपली आप जैसे ही इसको ओके करेंगे तो देखिए रिजल्ट क्या आएगा। ये देखें 93 वाला ऊपर चला गया है ना। तो अभी इस टोटल को नहीं कंसीडर कीजिएगा क्योंकि टोटल के अंदर हमने कैलकुलेशन चेंज किए हैं अभी ना, तो आप अभी इन तीनों को सिर्फ फॉलो कीजिएगा। तो देखिए 93 जो है वो आपका ऊपर चला गया, फिर 92 वाला आ गया, तो 90, 90, 91, 91 और 93, 92। तो हाईएस्ट किसके मार्क्स हैं, 93 एंड देन 92। तो फर्स्ट पोजीशन इसकी होगी, सेकंड इसकी होगी। तो देखें Sort इसको इस तरीके से आपके अटेन करेगा, ठीक है। तो आपको ये बात, अ, समझ आ गई कि बहुत मैंने आसानी से इस चीज़ को समझा दिया आपको कि सॉर्टिंग इस तरीके से की जाती है और 3 से ज़्यादा लेवल पे आप सॉर्टिंग नहीं कर सकते, सही। तो देखें ये यासिर पहले नंबर पे आ गया और अली जो है दूसरे नंबर पे आ गया। बाकी के अगर कोई तीसरा भी होता, 3-4 अगर होते तो उसी ऑर्डर में इसको ये अपनी इसी एल्गो को, अ, को, को देखते हुए ये, अ, इसको सॉल्व करता, ठीक है। तो इसके पीछे लॉजिक क्या चल रही है, ठीक है ना, ये फिर हम आगे जब एडवांस एक्सेल एडवांस में जाएंगे, एम, अ, अ, कुछ चीज़ें आगे पढ़ते हुए, फिर मैं आपको बताऊंगा इसके पीछे कौन सा एल्गो फॉलो हो रहा है, किस तरीके से ये सॉर्टिंग करता है, वो भी हम आपको समझाएंगे सॉर्टिंग की लॉजिक क्या होती है। लेकिन अभी फ़िलहाल इसको इतना समझ रहे हैं कि प्रैक्टिकली आपने इसको यूज़ करना है। आप एज ए यूज़र काम करें तो आप इसके बैकग्राउंड में जो कुछ है उसमें हम थोड़ी सी नॉलेज ज़रूर दे देंगे, लेकिन इसमें अभी फ़िलहाल जाएंगे नहीं, ठीक। अच्छा, ये देखें ये आपकी सॉर्टिंग आपकी क्या हो गई, कंप्लीट हो गई, ओके। अब मैं इसको दोबारा अपनी पोजीशन पर छोड़ देता हूँ जहाँ पर ये यानी ये चीज़ें थी, यानी अंडू कर देता हूँ ताकि ये, क्योंकि ये टेबल हमें आगे भी काम आएगा। तो आप किसी भी अच्छी तरीके से किसी एक फील्ड को आप Sort करने जाएंगे, हम कहते हैं कि जी ऐसा करें जिसके एमएस ऑफिस में हाईएस्ट मार्क्स हैं उसको बताइए, तो भी कर सकते हैं। ब्लॉक बनाएंगे, Sort में जाएंगे, Sort में जाके कौन सी फील्ड को Sort करेंगे, आप कहेंगे जी एमएस ऑफिस को Sort करें, ठीक है, डिसेंडिंग ऑर्डर में, ओके। अब इसको इन दोनों फील्ड्स को अगर यहाँ से, अ, हटाना है तो क्या करेंगे, इसको जाके नन कर देंगे यहाँ से। नन का मतलब ये आगे, आगे एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो देखें अब एमएस ऑफिस हो गया, सिर्फ एक ही फील्ड हो गई। अगर उस वक्त हमने 3 पे फॉरवर्ड किया था तो हमने तीन, तीनों में से एक को रखा, बाकी को नन कर दिया, ठीक है, अदरवाइज वो रहेंगे। तो अब हम क्या करते हैं, इसको एमएस ऑफिस को डिसेंडिंग ऑर्डर में Sort करते हैं। देखिए ये देखें 76, 67, 67, 45, 45, 44 और 23, ये ऑर्डर इसका चाहिए। यानी हाईएस्ट मार्क्स इसके हैं एम एस ऑफिस में राशिद के, देन नुमान के, देन जावेद के, देन काशिफ के, देन अली के, देन इसके और देन इसके। ठीक है, ये आपकी सॉर्टिंग का टॉपिक था जो हमने अभी आपके सामने आपको कवर किया। तो ये आ, अच्छा, जब हम Sort से यानी हम जब इस टेबल से बाहर आ जाते हैं तो आपको पता है ये, ये आपके जो दोनों मेन्यूज़ हैं वो आपके नज़र नहीं आते। अब हम आए हैं इसमें दोबारा, हम इस, इस Sort में देखें कुछ बचा है नहीं, Sort में जो कुछ था हमारा सब हमारा कवर हो गया। ठीक है, अब इसके अंदर आगे की चीज़ें ऑप्शंस की वो मैं आ, कुछ चीज़ें आगे की एडवांस एक क्लासे में लूँगा एंड पे, क्योंकि अभी बेसिक टॉपिक चल रहा है इसलिए बेसिक चीज़ें, और बेसिक में भी आप बहुत डेप्थ में पढ़ा रहे हैं जाके, तो इसलिए मैं कंफ्यूज नहीं करूँगा, आप अदर्स कंफ्यूज हो जाएंगे। मैं फिर एक आपकी यानी जब ये हमारा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा तो उसके साथ फिर हम आ, कुछ क्लासेस रखेंगे जिसमें मैं इसके आपके एडवांस ऑप्शंस को बताऊंगा। उस वक्त तक आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी, तो उस वक्त हम इन ऑप्शंस के चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे कि ये कैसे यूज़ होती हैं। ठीक है, ताकि एक पहले एक चीज़ पे ग्रिप कर लें फिर हम आगे चलेंगे। ठीक है, हम छोड़ेंगे कुछ भी नहीं, आपको सब बताएंगे, सारी चीज़ें बताएंगे। ठीक है ना, तो अगर खुदा ना खास्ता कुछ रह भी गई तो भी इसकी वीडियो हम डाल देंगे इसमें कहीं ना कहीं से कोई चीज़ अगर मिलेगी, और आपके क्वेश्चन हैं तो वो भी कीजिए, तो उससे रिलेटेड अगर कोई चीज़ होगी तो वो भी हम इसमें इन करेंगे। तो ये आपकी सॉर्टिंग यहाँ पर कंप्लीट हुई। अब Sort यहाँ बड़े मज़े से अप्लाई हो रहा है। Sort कहाँ अप्लाई नहीं हो सकता और उसको कैसे अप्लाई करेंगे ये हम एक टॉपिक के बाद हम आगे डिस्कस करेंगे। अब इस सॉर्टिंग के अंदर भी, अब ये सॉर्टिंग ख़त्म होगी। अब इस सॉर्टिंग के, के बाद आप जो है जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर है वो हमारा स्प्लिटिंग और मर्जिंग पर है, तो वो मैं आपको डिस्कस करूँगा। ठीक है, यही टेबल होगा आगे। यहाँ ये यहाँ पर ये टॉपिक अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, इसको हमने अभी कंप्लीट करना है। ठीक है, बल्कि इसको एक काम करते हैं, इसको इसी इसमें हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं क्योंकि ये अभी हमारे पास टाइम है। तो देखें अब इसके अंदर लेट से इसको मैं अब ज़्यादा देर का टॉपिक नहीं, थोड़ी सी देर का टॉपिक है, कंप्लीट हो जाएगा। अब सॉर्टिंग आपकी हो गई कंप्लीट। अब सॉर्टिंग के बाद जो फाइनल शेप है वो हमारा है कौन सा, बल्कि यहाँ पर हम सॉर्टिंग को अपने कंप्लीट करते हैं और Sort को कंप्लीट करके आपकी स्प्लिटिंग और मर्जिंग के साथ फिर मैं इसको आपको जो है वो कंप्लीट करके बताऊंगा। तो अभी व्यूअर्स इसको जो Sort का टॉपिक है, इस Sort के टॉपिक को हम यहाँ पर आपको मैंने सॉर्टिंग पूरी समझा दी है। इसके अंदर जो एक टिपिकल सी चीज़ है वो हम ये नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है उसके साथ हम इसको कवर कर लेंगे। तो यहाँ पर आपकी बेसिक बेसिक टॉपिक सॉर्टिंग का कंप्लीट हो गया। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अपने चैनल पर इसको शेयर करें और अपने चैनल को शेयर करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और जो आपके कोलीग्स हैं उनमें इसको शेयर करें और इसको लाइक करें, ठीक है जी। तो मैं इंशाअल्लाह ताला अब नेक्स्ट लेक्चर में आपसे मुलाकात करता हूँ और यहाँ पर हम इस टॉपिक को एंड करते हैं। अस्सलाम वालेकुम।